औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, मेरा नाम है समीदीन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल islamic india। दोस्तों, आज हम बात करेंगे रोज़ा किन चीज़ों से टूटता है, किन चीज़ों से नहीं टूटता है। और दोस्तों, सबको आपको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद। आज रमज़ान का पांचवा रोज़ा है, जुमेरात का दिन है। तो आज हम बात करेंगे कि रोज़ा किन चीज़ों से नहीं टूटता है, किन चीज़ों से टूट जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कुछ खाने पीने की। भूल कर अगर हम कुछ खा पी लेते हैं तो रोज़ा नहीं टूटता है, लेकिन हम अगर खा रहे हैं पी रहे हैं तो उस कंडीशन में हमें याद आ जाए कि हमारा रोज़ा है, तो हम क्या है कि वहीं रुक जाएं और जो मुंह के अंदर है उसे बाहर डाल दें, कुल्ली कर लें, उससे रोज़ा नहीं टूटेगा। लेकिन आपको पता चल गया और फिर आपने उस जो आपके मुंह में था उसको नीचे उतार लिया तो उससे रोज़ा टूट जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं कि पेस्ट करने से रोज़ा टूट जाता है और यहाँ तक कि miswak करने से रोज़ा नहीं टूटता है, क्योंकि पेस्ट में कुछ ऐसा अर्क होता है वो हलक के अंदर उतर जाता है जिससे रोज़ा टूट जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं कि आंखों में हम ड्रॉप डालते हैं उससे भी रोज़ा नहीं टूटता है। और दूसरा यह है कि कान में अगर हम ड्रॉप डालते हैं, कान में दर्द है, ड्रॉप डालते हैं, उससे भी रोज़ा नहीं टूटता है। लेकिन इसमें यह शर्त है कि कान का पर्दा फटा हुआ नहीं होना चाहिए। अगर पर्दा फटा हुआ है कान का तो उससे रोज़ा टूट जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं कि इंजेक्शन लगवाने से रोज़ा नहीं टूटता है। ये सारी चीज़ें हैं जिनको जो आपको ध्यान में रखनी है। इसके अलावा कोई धुआं, गुबार या फिर मच्छर या मक्खी अपने आप अंदर चला जाए तो उससे भी रोज़ा नहीं टूटता है। और इसके अलावा हम बात करें तो अगर आप चलाकर उंगली हलक में डालते हैं उससे उल्टी आ जाए तो उससे रोज़ा टूट जाता है, और लेकिन अगर अपने आप उल्टी होती है तो उससे रोज़ा नहीं टूटता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई जिनसे रोज़ा टूटता है, नहीं टूटता है। मतलब कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनसे रोज़ा टूट जाता है और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनसे रोज़ा नहीं टूटता है। और यहाँ तक कि जो थूक होता है उसको हम अंदर निगल जाएं उससे रोज़ा नहीं टूटता है, लेकिन जब हम नाक से सांस खींचते हैं उसमें मलगम आता है तो उसे हमें बाहर फेंकना चाहिए। और ये सारी चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई जिनसे रोज़ा टूटता है और नहीं टूटता है, दोनों चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें और साथ साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक तुरंत पहुंच पाए और आपसे कोई भी यूजफुल जानकारी मिस ना हो। दोस्तों, आपका कोई भी सवाल हो किसी भी चीज़ को लेकर इस्लामिक के बारे में तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। और कोई बहुत ही अच्छा कमेंट हुआ और हमें लगा कि इस पर वीडियो बनानी चाहिए तो हम उस पर वीडियो भी बना देंगे। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज।